नमस्ते, जय हिंद, जय भारत। LawStreet Bharat में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम चर्चा करेंगे आर्टिकल 30 की, कि आर्टिकल 30 क्यों आया, आर्टिकल 30 को कॉन्स्टिट्यूशन में लाने का क्या उद्देश्य था, और जो आर्टिकल 30 के ऊपर हमारी सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल चल रही है उस पर हमारी क्या मांग है। आपसे बताने का मुख्य उद्देश्य यह है कि सुप्रीम कोर्ट में जो लड़ाई हमारी चल रही है वो तो चल रही है, लेकिन अब इस मामले में हमें जनता का सहयोग चाहिए, हमें आप सबका सहयोग चाहिए। इसलिए आज हम आपसे जो चर्चा करने जा रहे हैं, आप लोग इसको कम से कम 10 लोगों को जरूर इसको शेयर करिएगा। साथियों, आर्टिकल 30 आया था भारत संविधान में, विशेष दर्जा देने के लिए नहीं आया था। क्योंकि उस समय देश का बंटवारा धर्म के आधार पर हुआ। जब संविधान बनने लगा तो कुछ संविधान निर्माता, खासतौर पर रफ़ी अहमद किदवई, मौलाना कलाम, चूंकि ये लोग भी संविधान सभा में थे, इनका ये कहना था कि धर्म के आधार पर बंटवारा हो गया है, भारत में लगभग 90% हिंदू हैं, तो निश्चित रूप से जो सरकार बनेगी वो भी हिंदुओं की ही बनेगी। कहीं ऐसा ना हो कि हम लोग यहाँ रुके हुए हैं और बाद में सरकार हमें यहाँ अपने रीति रिवाज पालन करने का अधिकार न दे, हमें अपने बाइबल कुरान पढ़ने से रोक दे, हमें अपना जो त्यौहार हम जिस तरीके से मनाते हैं, जिस तरीके से हम अपना हम शादी विवाह करते हैं, उस पर प्रतिबंध लगा दे। इसलिए उन्होंने कहा कि हमें इसमें कुछ सुरक्षा मिलनी चाहिए। संविधान सभा में इस पर चर्चा हुई। फिर आर्टिकल 25 में कहा गया कि भाई ठीक है, सब लोग अपने अपने मजहब, अपने मत और अपने संप्रदाय का प्रचार प्रसार कर सकते हैं, लेकिन झूठ कोई नहीं बोलेगा। हमें रीतियों का पालन करने का अधिकार मिला आर्टिकल 25 में, कुरीतियों का नहीं। अपनी प्रथाओं का पालन करने का अधिकार मिला, कुप्रथाओं का नहीं। हमें अपने धर्म का प्रचार प्रसार करने का अधिकार मिला, लेकिन दूसरों का धर्मांतरण कराने का अधिकार नहीं मिला था आर्टिकल 25 के अंतर्गत। इसी, इसी तरीके से आर्टिकल 30 इसमें रखा गया। 30 में यह कहा गया कि भाई जो इस देश के अल्पसंख्यक हैं वो अपना स्कूल खोल सकते हैं। क्योंकि यहाँ गुरुकुल पहले से चल रहा था तो गुरुकुल की व्यवस्था तो थी सबके लिए, लेकिन मदरसे के कोई सिस्टम था नहीं यहाँ पे। तो उनका ये कहना था कि हम ये अपना मदरसा चला सकें, इसलिए हमको भी छूट मिलनी चाहिए। इसलिए उसमें आर्टिकल 30 में कह दिया गया ठीक है, अपना अपना स्कूल खोलिए, लेकिन जो स्कूल चलेगा उसमें क्या पढ़ाया जाएगा, उसकी ऑडिट कैसे होगी, उसकी मॉनिटरिंग कैसे होगी, उसका सिलेबस करिकुलम क्या होगा, ये सब कुछ सरकार के ऊपर छोड़ दिया गया। संविधान ने यह भी डिफाइन नहीं किया कि minority कौन है, एक परसेंट वाला minority है कि दो परसेंट वाला है कि पांच परसेंट वाला है कि दस परसेंट वाला, यह भी हमारे संविधान में कहीं डिफाइन नहीं है। भारत के किसी कानून में भी minority डिफाइन नहीं है कि एक परसेंट वाला है minority कि दो परसेंट वाला कि पांच परसेंट वाला। कहीं पे यह भी नहीं लिखा है कि जो minority का आइडेंटिफिकेशन होगा वो स्टेट लेवल पे होगा, नेशनल लेवल पे होगा या डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होगा, ये भी कहीं नहीं लिखा है। पहली बार इसका जो फैसला किया था सुप्रीम कोर्ट ने दो हज़ार दो में, उसको टीएमए पाई केस कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट की ग्यारह जजों की बेंच ने इस पे एक फैसला दिया कि नेशनल लेवल पे तो कोई minority हो ही होगा नहीं, जो minority का आइडेंटिफिकेशन होगा वो स्टेट लेवल पे होगा। और उसमें सुप्रीम कोर्ट की ग्यारह जजों की बेंच ने कहा था चूंकि हम जो भाषाई अल्पसंख्यक होते हैं, लिंग्विस्टिक minority, उनको हम स्टेट लेवल पर आइडेंटिफाई करते हैं, इसलिए जो रिलीजियस minority है उनको भी हम स्टेट लेवल पे आइडेंटिफाई करेंगे, नेशनल लेवल पे आइडेंटिफाई नहीं करेंगे। ये हो गई दो हज़ार दो की बात। लेकिन उसके पहले ही उन्नीस सौ बानवे में कांग्रेस की सरकार ने एक नेशनल minority कमीशन एक्ट बना दिया। उसमें minority को आइडेंटिफाई नहीं किया, यह नहीं बताया कि एक परसेंट वाला minority कि दो परसेंट वाला minority, कानून बना दिया और उन्नीस सौ तिरानवे में एक minority कमीशन बना दिया और minority कमीशन बना के हजारों करोड़ रुपए का बजट एलोकेट कर दिया। मुफ्त का वजीफा जा रहा है, मुफ्त की फीस जा रही है, मुफ्त की किताब जा रही है, मुफ्त के मकान बनने शुरू हो गए, सारी योजनाएं शुरू हो गई। लेकिन minority कौन होगा ये इसको आइडेंटिफाई नहीं किया। दो हज़ार दो में मैंने बताया टीएमए पाई केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नेशनल लेवल पर कोई minority नहीं होगा। इसके बावजूद सरकार ने minority को आइडेंटिफाई नहीं किया, minority की कोई परिभाषा नहीं बनाई, minority को डिफाइन नहीं किया और दो हज़ार चार में एक नया कानून बना दिया, उसको कहते हैं minority commission education institution act. ये जितने आपके जामिया है या अलीगढ़ यूनिवर्सिटी है, ये सारे उसी से गवर्न होते हैं। दो हज़ार पाँच में सुप्रीम कोर्ट का एक और लैंडमार्क जजमेंट आया, उसको कहते हैं बाल पाटिल केस। बाल पाटिल केस में सुप्रीम कोर्ट की तीन जजों की बेंच ने कहा कि इस देश का विभाजन चूंकि धर्म के आधार पर हो चुका है, इसलिए अब धर्म के आधार पर योजनाएं बनाना, धर्म के आधार पर कानून बनाना, धर्म के आधार पर कमीशन बनाना, ये दोबारा फिर से एक अलगाववाद की बीज बोएगा। ज़्यादा अच्छा हो कि ये minority मेजॉरिटी का कॉन्सेप्ट खत्म किया जाए। ये दो हज़ार पाँच का फैसला है बाल पाटिल का। लेकिन अगले ही साल दो हज़ार छह में सरकार ने minority मिनिस्ट्री बना दिया, minority अफेयर मिनिस्ट्री बना दिया। कांग्रेस की सरकार ने दो हज़ार छह में बनाया था, पहली बार जो minority अफेयर मिनिस्ट्री बनी। राज्यों ने भी उसकी नकल किया। जब सेंट्रल ने दो हज़ार छह में बनाया तो दो हज़ार सात आठ आते आते सारे राज्यों ने भी minority अफेयर मिनिस्ट्री बना दिया।
तो सब कुछ चल रहा है। minority कमीशन बन गया, minority अफेयर मिनिस्ट्री बन गई, minority एजुकेशन इंस्टीट्यूशन एक्ट बन गया, minority के नाम पे हजारों करोड़ की योजना चल रही है, फ्री का मकान, फ्री की दुकान, फ्री का लोन, सब कुछ चल रहा है। अलग से उनके लिए ट्रेनिंग चल रहा है, हुनर स्कीम चल रही है, सब कुछ चल रहा है। लेकिन minority कौन होगा यह आज तक आइडेंटिफाई नहीं किया गया है। इसी बात को हमने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज दिया है। हमने दो हज़ार उन्नीस सौ बानवे में जो minority कमीशन एक्ट था उसको भी चैलेंज किया सुप्रीम कोर्ट में, और 2004 में जो बना था minority एजुकेशन इंस्टीट्यूशन एक्ट उसको भी चैलेंज किया सुप्रीम कोर्ट में। दोनों ही कानूनों को जो हमने चैलेंज किया उस पर सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को नोटिस जारी किया है, लेकिन सरकार ने अभी तक जवाब दाखिल नहीं किया है। अब विषय यह है, इन इस तरीके से जो किया गया, खेल किया गया, इसका नतीजा यह है कि लद्दाख में हिंदू केवल एक परसेंट है, लेकिन उसको minority नहीं कहते। बौद्ध वहां पे 50 परसेंट है लद्दाख में और मुस्लिम 46 परसेंट है, उसको minority कहते हैं। लक्षद्वीप में हिंदू केवल दो परसेंट है, उसको minority नहीं कहते, लेकिन 96 परसेंट मुस्लिम है, उसको minority कहते हैं। मिजोरम में हिंदू केवल दो परसेंट है, उसको minority नहीं कहते। क्रिश्चियन वहां मेजॉरिटी में है, वो minority का फायदा उठा रहे। कश्मीर में हिंदू केवल चार परसेंट, उनको minority का दर्जा नहीं मिला हुआ है। मुस्लिम 96 परसेंट है, उनको minority का फायदा मिल रहा है। नागालैंड में हिंदू केवल आठ परसेंट है, वो minority नहीं कहलाते। क्रिश्चियन अट्ठासी परसेंट है, वो minority बने हुए हैं। मेघालय में हिंदू केवल ग्यारह परसेंट है, उनको minority नहीं कहते, और क्रिश्चियन वहां मेजॉरिटी में है, वो minority बने हुए हैं। तो भारत के नौ राज्यों में जहां वास्तव में हिंदू minority है, उनको minority का फायदा नहीं मिल रहा, उनको minority का दर्जा नहीं मिल रहा। वहां minority कमीशन का चेयरमैन भी वही व्यक्ति है जो जो कम्युनिटी वहां मेजॉरिटी में है। कायदे से उन नौ राज्यों में जो minority कमीशन बनना चाहिए उसमें जो चेयरमैन होना चाहिए हिंदू होना चाहिए, minority कमीशन का मेंबर भी हिंदुओं को होना चाहिए, minority की जितनी बेनिफिट्स है वो भी हिंदुओं को मिलनी चाहिए। और या तो सरकार ये minority मेजॉरिटी खत्म करे। आप जरा समझिए कि जब हमारा संविधान का आर्टिकल 14 कह रहा है equality before law, equal protection of law, कि इस देश के सभी नागरिक समान हैं। आर्टिकल 15 कहता है जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्र के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। आर्टिकल 16 कहता है किसी से धर्म के आधार पर आप भेदभाव नहीं करेंगे, सबको नौकरियों में समान अवसर देंगे। आर्टिकल 19 कहता है कि कोई भी नागरिक हिंदू हो या मुसलमान देश के किसी भी भाग में जाके नौकरी कर सकता है, कहीं जाके सेटल हो सकता है। आर्टिकल 21 कहता है कि जितने भी आपके राइट टू लाइफ के मामले हैं, वो बिजली देने का मामला है, पानी देने का मामला है, राइट टू फूड है, राइट टू एजुकेशन है, इसमें किसी तरीके का भेदभाव नहीं होगा।
फिर ये minority मेजॉरिटी करने की जरूरत क्या है? Minority मेजॉरिटी तो वहां होता है जहां पे उस देश की सरकार किसी एक धर्म के आधार पर चलती हो। जैसे पा, पाकिस्तान में तो minority कमीशन की जरूरत है, क्योंकि पाकिस्तान सेकुलर कंट्री नहीं है, ऑफिशियली वो इस्लामिक कंट्री है, तो जो वहां पे गैर मुस्लिम है उनको minority का दर्जा मिलना चाहिए। बांग्लादेश सरिया से चलता है, तो वहां पे जो गैर मुस्लिम है उनको minority का दर्जा मिलना चाहिए, minority का प्रोटेक्शन मिलना चाहिए। हमारे यहां तो minority को अलग से देने की कोई जरूरत ही नहीं है। जब हमारा आर्टिकल 14, 15, 16, 19, 21 सब कह रहा है सब समान है, सभी नागरिक समान, सबको नौकरियों में समान अवसर मिलेगा, कानून की नज़रों में सब समान है, किसी तरीके का कोई भेदभाव नहीं किया, सब कह रहा है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन। फिर अलग से minority की जरूरत क्या है? यह आर्टिकल 30 उस समय आया था केवल और केवल चूंकि देश का विभाजन था और लोगों के मन में कुछ शंका थी, और वो शंका खत्म हो चुकी है। अगर यहां वास्तव में minority को प्रताड़ित किया जाता तो जो 8% थे मुस्लिम, अब तो 1% होने चाहिए थे, वो 8% से 18% हो गए। इसका मतलब यहां minority का कोई, आ, कोई प्रताड़ना तो होती नहीं है। तो ये अब आप लोगों को चर्चा करना है, आप लोगों को जन जन तक पहुंचाना है कि इस देश में minority की जरूरत क्यों, जब संविधान कह रहा है कि सब समान है, और जब संविधान तो इनफैक्ट दो शब्दों से मिलकर बना है, समधन विधान बराबर संविधान, यानी ऐसा विधान जो सबके लिए समान हो, तो फिर बहुविधान क्यों? फिर हिंदू के लिए अलग विधान, मुस्लिम के लिए अलग विधान क्यों? संविधान का मतलब है ऐसा विधान जो सबके लिए समान हो, ऐसे नियम जो सबके लिए समान हो, ऐसे कानून जो सबके लिए समान हो, ऐसी योजनाएं जो सबके लिए समान हो। तो फिर minority मेजॉरिटी के लिए अलग से स्कीम, अलग से वजीफा, अलग से दुकान, अलग से मकान का हिसाब किताब क्यों चले? यही बात मुझे आपसे कहना था, और आपसे यह भी कहना मैं जरूरी समझता हूं, अगर हमने ये minority मेजॉरिटी का कॉन्सेप्ट खत्म नहीं किया तो इस देश का अगला विभाजन फिर से होगा। जब हम कहते हैं हमारा डीएनए एक समान है, सबका डीएनए एक समान है, तो फिर यहां पे minority मेजॉरिटी क्यों? जब सबका डीएनए एक समान है तो सब सबकी शिक्षा एक समान होनी चाहिए, सबकी चिकित्सा एक समान होनी चाहिए, सबके लिए एक नागरिक संहिता होनी चाहिए, सबके लिए एक दंड संहिता होनी चाहिए, सबके स्कूल का सिलेबस एक समान होना चाहिए, सबकी पढ़ाई एक समान होनी चाहिए। मुझे लगता है अब समय आ गया है आर्टिकल 30 को अमेंड करना चाहिए। आर्टिकल 30 में जो जिस लिए बनी थी उसका उद्देश्य पूरा हो चुका है, अब आर्टिकल 30 की कोई ज़रूरत नहीं है। यही बात मुझे कहनी थी। इस कार्यक्रम को आप लोग, मैं जानता हूं, पसंद करते हैं, लेकिन मेरा आपसे आग्रह है कम से कम 10 लोगों को इस, इस लिंक को आप फॉरवर्ड करिएगा और अपने सांसद को और विधायक को जरूर टैग करके ट्वीट करिएगा। अगली बार फिर आपसे किसी विशेष मुद्दे पर चर्चा करेंगे। यह मामला मैं सुप्रीम कोर्ट में लड़ रहा हूं, आप लोग इसको जन जन तक पहुंचाइए।